नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर 142। ये आपकी Class 5 की Recapitulation वर्कशीट है EVS की। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका सेक्शन ए बी सी डी जो भी है, डेट डालेंगे that is twenty seventh December two thousand twenty one, आपका नाम लिखेंगे और आपकी टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये वर्कशीट स्टार्ट कर देंगे। So let's start your worksheet number 142 B. प्यारे बच्चों, हमने पाठ Seeds and Seeds में जाना कि कैसे बीज से पौधा बनता है और बीज के कितने प्रकार होते हैं। हमने बीजों के प्रकीर्णन, कौन से बीज अंकुरित हो जा हो सकते हैं या नहीं हो सकते, यह भी समझा। आज हम इस कार्यपत्रिका में उन सभी विषयों की पुनरावृत्ति करेंगे। तो हमने क्या क्या जाना था कि बीज कितने प्रकार के होते हैं। बीज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एक बीजपत्री यानी मोनोकॉट और दूसरा होता है द्विबीजपत्री यानी कि डाइकॉट। बीजों का प्रकीर्णन यानी कि जो डिफ्यूजन्स होता है या एक जगह से दूसरी जगह बीज कैसे पहुंचते हैं, वो अलग अलग तरीकों से पहुंचते हैं। हवा से पहुंच सकते हैं, पानी से पहुंच सकते हैं, कोई जानवरों के माध्यम से पहुंच सकते हैं, कुछ कीट कीटाणुओं के माध्यम से पहुंच सकते हैं, जैसे कीट पतंगे होते हैं, इंसानों के माध्यम से भी पहुंच सकते हैं। ठीक है, जो जो बीज अंकुरित हो सकते हैं वो कौन से होते हैं, जैसे चना है, मूंग है, ये अंकुरित किए जा सकते हैं। और जो अंकुरित नहीं हो सकते, जैसे मूंगफली है अंकुरित नहीं हो सकती है, बादाम अंकुरित नहीं हो सकते। तो इन्हीं सब के बारे में आज हम रिवाइज करेंगे। So let's start this worksheet. First question है आपका, नीचे कुछ वाक्य विकल्प के साथ दिए गए हैं, सही विकल्प को चुनकर सही का उत्तर लगाइए। चलिए, बीज कितने प्रकार के होते हैं? बीज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है मोनोकॉट यानी कि एक बीजपत्री और दूसरा होता है डाइकॉट यानी कि द्विबीजपत्री। एक बीजपत्री के कितने भाग होते हैं? एक बीजपत्री में कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। ठीक है, एक बीजपत्री में तीन भाग होते हैं, ये ध्यान रखिए। एक द्विबीजपत्री में कितने भाग होते हैं? तो द्विबीजपत्री में भी तीन ही भाग होते हैं। ठीक है, अगला है आपको, आपको एक बीज दिया गया है, ठीक है, आपको एक बीज दिया गया है, उसे उगाने के लिए मुख्यतः किन चीज़ों की आवश्यकता होगी? तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए होगा किसी बीज को उगाने के लिए? पानी और मिट्टी। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए जो मैंने question number two and three कराया है कि एक बीजपत्री के कितने, एक बीजपत्री में कितने भाग होते हैं। ठीक है, तो एक बीजपत्री में कितने भाग होते हैं, इसका मतलब है कि जो हम बीज के अंदर का हिस्सा है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर तीन भाग होते हैं एक बीजपत्री में, और द्विबीजपत्री में भी दो भाग होते हैं। अगर हमें यहाँ ये प्रश्न पूछा जाता है कि एक बीजपत्री को कितने भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है, तो उसे हम एक ही भाग में बांट सकते थे। और द्विबीजपत्री को हम कितने भागों में बांट सकते हैं, उसे हम दो भागों में बांट सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके का क्वेश्चन है, तो आप क्वेश्चन का आंसर लगा लीजिए और बाकी हम देखते हैं कि किस हिसाब से क्वेश्चन पूछे गए। अगला प्रश्न देख लीजिए, बीजों के नीचे दिए गए वाक्यों में सही के लिए सत्य और गलत के लिए असत्य चुनिए। बीजों के तीन प्रकार होते हैं, असत्य बीजों के दो ही प्रकार होते हैं। एक बीजपत्री में एक भाग होता है, एक बीजपत्री में एक भाग होता है। बेटा ये असत्य है, ठीक है, क्यों? क्योंकि एक बीजपत्री में तीन भाग होते हैं, भाग तीन होते हैं, लेकिन उसे हम अगर हम कहें कि कितने हिस्सों में तोड़ा जा सकता है तो वो एक हिस्से में ही तोड़ा जा सकता है, ठीक है। द्विबीजपत्री में चार भाग होते हैं, ये भी असत्य है, द्विबीजपत्री में भी तीन भाग ही होते हैं। मनी प्लांट के पौधे को बीज के द्वारा उगाया जाता है, असत्य। मनी प्लांट को हम कैसे उगाते हैं? मनी प्लांट को हम काटते हैं और उसे लगा देते हैं, यानी कि काट के द्वारा लगाया जाता है। अगला है, चने को अंकुरित किया जा सकता है, सत्य है, चने को अंकुरित किया जा सकता है। अगला प्रश्न है हमारा, नीचे दिए गए पौधे और उनके बीजों के प्रकीर्णन यानी कि डिस्पर्सल के तरीकों का मिलान कीजिए। डिस्पर्सल मतलब है कि एक जगह से दूसरी जगह बीज कैसे पहुंचते हैं, ठीक है। पौधा यहाँ दिया गया, दूसरी तरफ आपको बीजों के प्रकीर्णन के प्रकार दिए। कमल, कमल का प्रकीर्णन जल द्वारा होता है क्योंकि कमल जल में उगता है, तो इसका उत्तर होगा जल द्वारा। दूसरा है कुकरौंधा या सिंहपर्णी। कुकरौंधा या सिंहपर्णी जो होता है वो एक तरीके का जो कीट पत, जो कीड़े होते हैं उनके द्वारा खाया जाता है, तो उनके द्वारा होता है इसका वो, ठीक है। अगला है आपका सूरजमुखी, सॉरी सॉरी सॉरी, जो कुकरौंधा या सिंहपर्णी होता है वो हवा द्वारा होता है, ठीक है। और सूरजमुखी जो होता है वो कीटों द्वारा होता है, इनकी जो कीड़े खाते हैं उसे एक जगह से दूसरी जगह फैला देते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार है हमारा, दो बीजों के नाम लिखिए जो अंकुरित हो सकते हैं। तो कौन कौन से बीज हैं जो अंकुरित हो सकते हैं? चना और मूंग, ये दोनों बीज ही अंकुरित होते हैं। अगला है, बच्चों क्या सभी फलों में बीज होते हैं? यदि नहीं तो किन्हीं दो बिना बीज वाले फलों के नाम अपनी कॉपी में लिखिए। तो सभी फलों में बीज नहीं होते हैं। जैसे सबसे पहले हमने केले में कभी बीज नहीं देखा होगा, तो केला, और दूसरा अनानास, अनानास। तो इसी तरीके से आप और भी जो आपको नाम पता हो तो मुझे बता सकते हैं कमेंट में करके, ठीक है। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड पेरेंट्स, आपके लिए सजेशन है कि आप बच्चों से अलग-अलग तरीके के पेड़ पौधों के बारे में बातें करें और उन्हें यूज़फुल जानकारी शेयर करें। धन्यवाद।